भोपाल के अशोका गार्डन इलाके में एक डेयरी से दूध लेने वाली महिला के घर में आठ लोग छह महीने से बीमार चल रहे हैं। डॉक्टर से इलाज चल रहा है। बीमारी की असल वजह तब सामने आई जब उबालने के दौरान दूध फटकर रबर और च्युइंगम जैसा हो गया। परिवार ने सोशल मीडिया पर इसका वीडियो शेयर किया है। अशोका गार्डन थाने के पीछे पंतनगर में रहने वाले परिवार ने बताया कि किसान दूध डेयरी से दूध आता था। सिंपल पॉलीथीन में ही डेयरी के कर्मचारी दूध देकर जाते थे। छह महीने पहले फैमिली के मेंबर्स बीमार रहने लगे। चार दिन पहले जब दूध को उबालने पर वह फटकर रबर जैसा खींचने लगा, तब हमें समझ आया कि हम मिलावटी दूध पीने की वजह से बीमार हो रहे हैं। वहीं डेयरी संचालक ने थाने में परिवार के खिलाफ पैसे मांगने की झूठी शिकायत भी की है।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।